कि हलो दोस्टों स्वागत आपका मेरे घर की रसुही में मैं रेखा जैसा कि कल संडे था तो बहुत ही ज्यादा अच्छा और बहुत ही ज्यादा फंडे हम लोगों का बीता था साथ में बहुत मस्तीवा बहुत मजाया बहुत खुस थे सारे लोग और क्योंकि सबसे पहला यह था कि नास्ता बनाए थे इनके पापा यानि कि बच्चों के पापा ने नास्ता बनाया मैगी वैसे तो मुझे नहीं पसंदे लेकिन बहुत खास हाथ से बना हुआ था तो हमें थोड़ा सा खाना ही पड़ा और हमें घेर के बैठे थे सारे बच्चे कि तो हर दिन होता है और ऐसा कोई खास दिन नहीं है कि आज मदश्ड है तो आज ही आपकी लिए खास है। दिन देखिए संडे को हम लोग सारे लोग ऐसी बैट जाते हैं और नास्ता सारे लोग किचन में ही बैट के चारू का अपना सिंग्नेचर इस्टर बहुत ज्यादा प्यारी लगती है जब काम करती है वह आप मेरे कई वीडियो में देखे हों गया बताइए कमेंट्स करके कि आपने और कहां इसको इस तरह के रील में या इस तरह के वीडियो में देखा है सिंग्नेचर सर पे हाथ रखके पताने क्या करते हैं यहां बच्चे डिसाइट कर रहे हैं कि आज मदश्डे है तो आज और अलग सा क्या कुछ कर लें तो एक दूसरे को बोल भी रहें कि ऐसा गास देपर तो नैंसी का तयारी करना है हमें उसका लाश लखनों का यह त्रिप है फिर से उसको एक बार जाना है और अभी इच्छा तो नहीं है कि आज ही आज जाना है लेकिन जाना उसको संडे को धा तो बंडे को उसको उसका जो भी वर्क प्रोजेक्ट था वह सब और नीचे के room में नीचे वाले floor में एक room है बहुत ज़्यादा सा बहुत ज़्यादा संदर सा हमें अब नहbles spoke आपके बर मेरे पिश्वी वीडियो में 20 सारा वीडियो ऐसा है जिस père स्वापता पूरा आपjat चौकी लगवाई है जो लाइट चाल तो होता है लेकिन ओ दिखता नहीं है की कहाँ चालो रहा से ब्लू-ब्लू कलर का कुछ शाइन करता है और पूरे रूम को सजाने के बाद पूरे लाइट को सजाने के बाद अंधिरा करके उस रूम में एक छोटा सा बहुत जड़ा छोटा सा और बहुत प्यारा सा केक रखा हुआ था जब मुझे बुलाया गया कि ममी आप आई है तब ही हम समझ गये थे कि बच्चे जो है कुछ सिदा उतर रहता तो थोड़ा सा मन खराब हो जाता है लेकिन इसमें नैंसी साथ में थी और सारे बच्चे मिलकर डेकोरेशन किये हैं और केक मंगा के हमें केक काटने के लिए बुलाए है तो यहां केक कटिंग हुआ है संडे को और इनके पापा खाए है सबसे पहले चारू मोनू, नैंसी, बहु, हमारी संजना और चारू की एक फ्रेंड आई थी मैं वीच वो भी तो छोटा सा यह देखके और हम केक तो काट लिए लेकिन उसके उपर से हम मोंबती को फूप मारना भूल गए थे तो यहां बच्चे बारी-बारी से हमें किस कर रहे हैं प्यार कर र प्लार दिखा रहे हैं और यहां बन गया है कुछ अच्छा सा नास्ता नास्ता बना है तो थोड़ा नैंसी को लेके भी जाना था ट्रेन में वैसे हो कोई रोटी वगारा नहीं खा पाती है उसको वही चीज खाना है जिसको चमर से उठा के खा सके और यह मंडे आ गया है न प्रेन कलर का पती वेगरा लगा कि बहुत जादा सुन्दर लग रहे है रूम में जब ही हम लोग रूम को देखते है तो असाल लगदा जब हैसे जब यह सजा आपके डिकोरेट करती है तभी हम आपस बात करते कि अब यह रूम हमारा होने वाला है और यह रूम हम लेने व चना को रोष्ट करके जो उसका पाउडर बनता है यह उसी का सत्तू है अब हम इसमें डालेंगे पानी थोड़ा सा पानी ठंडा पानी आप चाहते हैं बरफ लेना तो आप बरफ भी यूज़ कर सकते हैं और एक में हम डालने वाले हैं चीनी डालिए या आप सीरा डाल सकते हैं तो इस तरह मेरे पास बनाया हुआ है सीरा मिठास के लिए और एक हम बनाएंगे नमकिन जिसमें हम डाल देंगे नमक जीरा पाउडर थोड़ा सा चाट मसाला अगर आप मीठा चाहते हैं तो इसमें मीठा डालिए बहुत ज्यादा है बहुत हलका सा और वरना आप इसको स्किप कर सकते हैं तो हम अब डाल देंगे मीठा वाले में बर्फ क्योंकि मुझे बर्फ नहीं चाहिए अब आइस क्यूब डालके आप इसे अच्छे से लेक्स करें इसे अच्छे से मिलाना है तापि इसमें कोई भी लम्सया गुठ्लिया ना रह जाए उसके बाद आप इसमें चाहें और पाने डाल दें अब हम यह बनाएंगे नमक वाला तो इसमें आमने नमक डाल दिया है और हम इसमें डाल देंगे हरा धनिया अगर आप टेस्ट पसंद करते हो हरा धनिया का तो थोड़ा सा थोड़ी से हम डाल देंगे इसमें हरी मिर्च अगर आप तीखा पसंद करते हो तो थोड़ने स्किप करें थोड़ा सा कटा हुआ बारीक प्याज और हम इसमें हमेन डाल देंगे कि निम्मु का रज को हुआ हम इसे कि अच्छे से मिक्स करेंगे पहले थोड़ा सा पानी डाले और इसे अच्छे ग्लास पानी का भर लें ताकि इसमें कोई गोटलिया नहरा चाहें तब हम इसमें पानी भर देंगे आप ठंडा पानी बर्फ जो यूज़ करना चाहते हैं जो आपका पसंदो हमें ठंडा पानी और बर्फ दोनों से ही परिसानी है तो इसलिए हम सिर्फ साधा पानी सब्सब्सभिए लश्ट में हम इसमें डाल देंगे मेरे पास थोड़ा सह को आप सुखा के पावडर है इसमें तो ही उधी ज्यादा publications बाने वाला है और इसे हम अच्य से मिला देंगे चलिए लास्ट में तो आप येकिन निककरेंगे कि में इसमें इसमें किया डालने वाले हैं यह है मेरे पास आप चाहरे तो पी सकते हैं और इसमें Mereak पास है लाल मिर्च अचार का तेल और मसाला है इसको भी हम इस तरह से इसमें डाल के मिला देंगे यह बिल्कुल आपको गाउं वाला जो स्पीज कराएगा टेस्ट इसका तो यह मेरा नमक वाला और यह मेरा मीठ वाला तो दूनों सबस्क्राइब के तैयार है तो दूनों सबस्क्राइब के तैयार है झाल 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 यह नमक वाला सत्कु का सर्बत है, इसको आप एक बार जरूर से ट्राइ करिए, इसके बताते में, वाँ! कुछ हम बोली नहीं पार है, कुछ सब्दी नहीं बोलने के लिए इतना ज्यादा टेस्टी लग रहा है, अगर कुछ कमी है इसमें, तो सिर्फ वर्फ का जो हम यूज नहीं कर सकते हैं, आप चाहें वर्फ यूज कर सकते हैं, मेरी चानल को में पीज लाइक सुस्क्राइब तो दिखा आप लोगों ने हमने सत्तु का दो ड्रिंक बनाया है चीनी में, जो बहुत अच्छा तो लगता ही है, और एक जिसमें हमने थोड़ा सा प्याज मिर्चा, हरा धन्या और पुदीने का सुखा हुआ पाउडर और ला की सारा काम ने पड़ गया है, तो इस तरह से बीता मेरा संडे यानि कि फंडे अच्छा दे नैंसी चली गई तो घर थोड़ा सुना हो गया है, बस उसके बाद हम लोग कन मिलते हैं, ओके बाए